दोस्तों, चंद्रयान 3 अपने सफर पर काफी आगे बढ़ चुका है। इसरो के वैज्ञानिकों की पैनी नजर हर समय चंद्रयान 3 पर बनी हुई है। साथ ही पूरे भारत देश और सारी दुनिया की नजर भी चंद्रयान 3 पर टिकी हुई है। इस मिशन से जुड़ी खबर ही किसी भी भारतीय की धड़कनें बढ़ाने के लिए काफी है। हर भारतीय, चाहे वो किसी भी प्रांत का रहने वाला हो, किसी भी जाति का हो या किसी भी धर्म का हो, चंद्रयान 3 की सफलता की दुआ मांग रहा है। दोस्तों, आखिर क्यों इस मिशन का सफल होना इसरो के साथ ही हर भारतीय के लिए इतना महत्वपूर्ण है और इस मिशन से भारत को क्या हासिल होगा? साउथ पोल पर ही मिशन क्यों भेजा गया? इस बार लैंडर में पांच की जगह चार इंजन क्यों? और आखिर क्या कारण है कि ये मिशन चौदह दिन का ही रखा गया है? इस वीडियो में हम चंद्रयान 3 मिशन से जुड़ी ताजा खबरों के साथ ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण सवालों के जवाब भी जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखना और इस मिशन से जुड़ी हर खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। इस मिशन से भारत को क्या हासिल होगा? दोस्तों, इस मिशन के जरिए भारत दुनिया को बताना चाहता है कि उसके पास चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग करने और रोवर को वहां चलाने की काबिलियत है। भारत दूसरी बार चांद की सतह पर लैंडिंग करने का प्रयास कर रहा है, वह भी ऐसी जगह जहां पर अब तक किसी भी देश ने लैंडिंग की कोशिश तक नहीं की है, ना ही हिम्मत। वैसे दुनिया में 11 देश हैं जिन्होंने अपने मून मिशन भेजे हैं। अगर भारत का यह मिशन सफल होता है तो दक्षिणी ध्रुव के पास लैंडर उतारने वाला पहला देश बन जाएगा भारत। दुनिया की पहली स्पेस एजेंसी बन जाएगी इसरो। इससे दुनिया का भारत पर भरोसा बढ़ेगा, जो कमर्शियल बिजनेस बढ़ाने में मदद करेगा। भारत ने अपने heavy lift launch vehicle L V M three M four से चंद्रयान को लॉन्च किया है। इस व्हीकल की काबिलियत भारत पहले ही दुनिया को दिखा चुका है। बीते दिनों अमेज़न के फाउंडर जेफ बेजोस की कंपनी ब्लू ओरिजिन ने इसरो के L V M three rocket के इस्तेमाल में अपना इंटरेस्ट दिखाया था। बेजोस की company Blue Origin L V M three का इस्तेमाल कमर्शियल और टूरिज्म पर्पस के लिए करना चाहती है। एल वी एम थ्री के जरिए ब्लू ओरिजिन अपने क्रू कैप्सूल को planned low earth orbit space station तक ले जाएगा। साउथ पोल पर ही मिशन क्यों भेजा गया? दोस्तों, चंद्रमा के पोलर रीजन दूसरे रीजन से काफी अलग हैं। यहाँ कई हिस्से ऐसे हैं जहां सूरज की रोशनी कभी नहीं पहुंचती और तापमान माइनस टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से नीचे तक चला जाता है। ऐसे में वैज्ञानिकों का अनुमान है कि यहाँ बर्फ के फॉर्म में अभी भी पानी मौजूद हो सकता है। भारत के 2008 के चंद्रयान 1 मिशन ने चंद्रमा की सतह पर पानी की मौजूदगी का संकेत दिया था। इस मिशन की लैंडिंग साइट चंद्रयान 2 जैसी ही है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास 70 डिग्री अक्षांश पर।
लेकिन इस बार एरिया बढ़ाया गया है। चंद्रयान 2 में लैंडिंग साइट 500 मीटर बाय 500 मीटर थी। अब लैंडिंग साइट को बढ़ाकर 4 किलोमीटर बाय ढाई किलोमीटर कर दिया गया है। दोस्तों, यदि आप सभी की दुआओं और इसरो के वैज्ञानिकों के प्रयासों से सब कुछ ठीक रहा तो चंद्रयान 3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला स्पेसक्राफ्ट बन जाएगा। इससे पहले चंद्रमा पर उतरने वाले पिछले सभी स्पेसक्राफ्ट भूमध्य रेखीय क्षेत्र में चंद्र भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण में कुछ डिग्री अक्षांश पर उतरे हैं। इस बार पाँच की जगह चार इंजन क्यों? दोस्तों, इस बार लैंडर में चारों कोनों पर लगे चार इंजन यानी थ्रस्टर तो हैं, लेकिन पिछली बार बीचों बीच लगा पांचवा इंजन हटा दिया गया है। इसरो ने तय किया है कि फाइनल लैंडिंग दो इंजन की मदद से ही होगी, ताकि बचे हुए दो इंजन आपातकालीन स्थिति में काम कर सकें। इससे पहले चंद्रयान 2 मिशन में आखिरी समय में पांचवा इंजन जोड़ा गया था, लेकिन इस बार इंजन हटा दिया गया है ताकि ज्यादा फ्यूल ले जाया जा सके। चौदह दिन का ही मिशन क्यों? दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि चंद्रमा पर चौदह दिन तक रात और चौदह दिन तक उजाला रहता है। जब चंद्रमा पर रात होती है तो तापमान माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से भी कम हो जाता है। चंद्रयान के लैंडर और रोवर पर बहुत ही पावरफुल सोलर पैनल्स लगाए गए हैं, जो अपने इन्हीं सोलर पैनल से पावर जनरेट करेंगे। इसलिए वो चौदह दिन तो पावर जनरेट कर लेंगे, लेकिन रात होने पर पावर जनरेशन प्रोसेस रुक जाएगी। और अगर पावर जनरेशन नहीं होगा तो चंद्रयान के लैंडर और रोवर के इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स भयंकर ठंड को झेल नहीं पाएँगे और खराब हो जाएँगे। इसलिए ये मिशन सिर्फ उन चौदह दिनों में ही काम करेगा जब चंद्रमा पर दिन होगा और सूर्य की भरपूर रोशनी होगी। दोस्तों, अगर सॉफ्ट लैंडिंग में सफलता मिली यानी मिशन सक्सेसफुल रहा तो अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत ऐसा करने वाला चौथा देश बन जाएगा। साथ ही चंद्रयान 3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला स्पेसक्राफ्ट बन जाएगा। दोस्तों, चंद्रयान मिशन से जुड़ी खबर हर भारतीय तक पहुंचाने के लिए वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।